हेलो एवरीवन, प्यारे बच्चों, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. चल रही है क्लास physics की और सोल्यूशन चल रहा है प्री बोर्ड परीक्षा 2023 का। यूँ कहिए कि ये जो सैंपल पेपर, प्रैक्टिस पेपर हमें बोर्ड ने इशू किए थे माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल ने, उसके हम सैंपल पेपर के कंप्लीट सोल्यूशन यहाँ आपके लिए लेकर के आए हैं। आगे बढ़ने के पहले थोड़ी सी आपसे शिकायत है। भाई देखो बच्चे लोगों, मेरे सारे लेक्चर्स आप लोग देख रहे हो, वीडियोस देख रहे हो, मगर आप लोग लाइक नहीं करते और शेयर तो खैर बिल्कुल नहीं करते। तो आप लोगों से निवेदन है कि मेरे बारे में थोड़ा सा ए, मेरी प्रतिभा कह लो या मेरी मेहनत कह लो, इसको फैलाने के लिए प्लीज़ थोड़ा सा शेयर कर दिया करो, लाइक कर दिया करो। मेरे को भी आपके मोटिवेशन की ज़रूरत है। भाई मैं आप, आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ तो मुझे मोटिवेशन तो मिलना चाहिए ना। तो आप अगर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो मुझे गजब मोटिवेट, मोटिवेशन मिलेगा, एक कॉन्फिडेंस आएगा मेहनत करने का। तो वीडियो लेक्चर स्टार्ट करने के पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप थोड़े से मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए अच्छे वीडियोस अगर आपको लग रहे हैं, और अगर गंदे लग रहे हैं तो उनका कारण भी कमेंट बॉक्स में लिखिए कि मुझे क्या सुधार करने की ज़रूरत है। चलिए आइए तो स्टार्ट करते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करेंगे। अपना पेपर नंबर वन है ये, सेट नंबर ए है। तो आइए देखते हैं सही विकल्पों का चयन करना है। सबसे पहला है, कह रहा है कि समविभव और विद्युत, समविभव पृष्ठ और विद्युत क्षेत्र रेखाओं के बीच का कोण। तो बहुत ही सामान्य, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सामान्य क्वेश्चन है। समविभव पृष्ठ जो होते हैं और विद्युत क्षेत्र की रेखाएं जो होती हैं लंबवत होती है, तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, 90 डिग्री। पहला क्वेश्चन डन। किसी चालक में विद्युत प्रवाह, भाई चालक में बात कर रहे हो तो ये क्या होता है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों का जो प्रवाह होता है वही विद्युत प्रवाह हुआ करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं प्रेरकत्व का मात्रक। दोबारा पूछ लिया गया भाई साहब, प्रेरकत्व का मात्रक हेनरी होता है, हर कोई जानता है। ओके, प्रेरकत्व मात्रक option number A henry. Lens की फोकस दूरी किस रंग के लिए न्यूनतम होती है? अभी अभी मैंने बताया था पेपर नंबर टू के सोल्यूशन में लाल रंग के लिए लेंस की फोकस दूरी जो होती है न्यूनतम हुआ करती है। एक मिनट, एक मिनट, लाल रंग के लिए फोकस दूरी न्यूनतम या अधिकतम, एक बार कंफ्यूज होने से अच्छा है दोबारा इस क्वेश्चन को कर लेते हैं, ठीक है ना। देखिए फोकस दूरी जो हुआ करती है, फोकस दूरी को आपको न्यूनतम रखना है, फोकस दूरी कम से कम रखनी है, इसका मतलब ये आपको अधिकतम रखना है। ओके ओके, फोकस दूरी आपको न्यूनतम रखना है, फोकस दूरी आपको न्यूनतम रखना है मतलब म्यू आपको अधिकतम रखना है, और म्यू अधिकतम रखना है तो लैम्डा आपको मिनिमम रखना है, लैम्डा आपको मिनिमम रखना है, और लैम्डा मिनिमम होता है बैगनी का। देखिए बाल बाल बच गए हम। जानते हैं क्वेश्चन क्यों गलत हो गया? क्योंकि सेट नंबर टू में फोकस दूरी नहीं आया था, वहां पर आया था पावर, यानी कि वहां पर क्या आई थी, क्षमता बोलते हैं ना पावर को, हाँ तो क्षमता में ये चीज उल्टी हो जाती है, है ना, इसलिए वहां पे लाल रंग चलता है। मतलब अब ऐसे याद कर लो कि क्षमता अगर न्यूनतम बोली जाए, क्षमता अगर न्यूनतम बोली जाए तो किस कलर की? लाल कलर की। और अगर फोकस दूरी न्यूनतम बोली जाए तो किस कलर की? बैगनी कलर की। तो करेक्ट आंसर इसका लाल नहीं होगा, इसका आंसर बैगनी होगा, क्योंकि यहाँ पर अगर आपने पेपर नंबर टू पढ़ लिया है तो ये फोकस दूरी है, वहाँ पर क्षमता पूछा गया था, बट यहाँ पे फोकस दूरी है तो करेक्ट आंसर क्या होगा? बैगनी। और यदि क्षमता का बोला जाए तो क्या होगा? लाल होगा। क्यों? क्योंकि जो क्षमता होती है वो फोकस दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है। चलिए अगला क्वेश्चन, 150 वोल्ट विभवांतर, भाई मुझे तो याद हो गया इसका आंसर होता है वन एंगस्ट्राम। ओके, कैसे करते हैं? Lambda equal to H upon under root two M, है ना, इलेक्ट्रॉन ई और वी के फॉर्मूले से इसको सॉल्व करते हैं। चलिए, हाइड्रोजन वर्णक्रम की बामर श्रेणी, देखिए सबसे पहले होती है लाइमन। लाइमन किसमें आती है? परावैगनी में आती है, और लाइमन के बाद जो होती है बामर आती है, है ना। तो बामर किसमें आती है भाई साहब? याद रखना कि बामर का जो स्पेक्ट्रम आपको मिलता है वो दृश्य प्रकाश में मिला करता है। ओके, देन इसके बाद ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की चालकता, जो ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की चालकता क्या हो जाती है? चालकता बोल रहा है, देखो प्रतिरोध नहीं बोल रहा है, अर्धचालकों की चालकता जो होती है बढ़ती जाती है। चालक चालकता क्या होती है? बढ़ती जाती है। अगर यहीं पर प्रतिरोध कह देता है ना, तो प्रतिरोध क्या हो जाता? प्रतिरोध कम होता है मगर चालकता बढ़ती है, ठीक है ना। यस, तो ये हो गया। इसमें से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, मैं कहूँगा देखो ये क्वेश्चन जो है 150 वोल्ट वाला है, इसमें बहुत कैलकुलेशन लगती है, इसलिए 150 वोल्ट पे आंसर याद रख के जाना वन एंगस्ट्राम। हाइड्रोजन वर्णक्रम का लाइमन श्रेणी होता है तो कौन सा होता है आपके पास में? परावैगनी। ओके, आ, फिर उसके बाद आपका नाम बामर आ जाता है तो कौन सा होता है आपका? दृश्य प्रकाश। ओके, लाइमन के लिए पराबैंगनी और बामर के लिए कौन सा होता है? दृश्य प्रकाश हुआ करता है, ठीक है ना। क्योंकि देखिए जो ऊर्जा होती है वो धीरे धीरे घटा करती है, ऊर्जा जो होती है वो धीरे धीरे घटा करती है। सबसे ज़्यादा किसकी होती है? परावैगनी की होती है। उसके बाद किसकी होती है? दृश्य की होती है। उसके बाद किसकी होती है? अवरक्त की होती है ना। ये तो इस तरीके से ऊर्जा का स्थान चलता है। चलिए सेकेंड नंबर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू आ चुका है यहाँ पे। पारे का प्रतिरोध ताप बढ़ाने पर, भाई पारा तो मेटल है ना, तो मेटल का प्रतिरोध ताप बढ़ाने पर, मेटल यानी धातु का प्रतिरोध ताप बढ़ाने पर क्या होगा? बढ़ेगा ना, तो बढ़ता है। किसी विद्युत परिपथ को भंग करने पर उत्पन्न प्रेरित धारा की दिशा मुख्य धारा की, देखो भंग कर रहे हो आप, भंग कर रहे हो तो क्या होगा? भंग कर रहे हो तो धारा कमेगी, धारा कमेगी, और ये कमती हुई धारा का क्या करेगी? अपो, अपोज करेगी, मतलब मुख्य धारा का ये सपोर्ट करेगी। तो यहाँ पे क्या होगा? प्रेरित धारा की दिशा मुख्य धारा के समान दिशा में होगी। ओके, मुख्य धारा की समान दिशा होगी, मतलब वो कमजोर हो रही होगी तो उसको ये सहारा देगी, तो इसलिए मुख्य धारा के समान दिशा में होगी। अब यहाँ पर ये कंसेप्ट मत लगाना कि सर लेंज साहब ने तो बोला था कि उस कारण का विरोध करती जो उसका उत्पन्न करे। अरे भैया तो कारण क्या, धारा कम हो रही ना, तो कम होती हुई धारा को बढ़ाएगी, सहारा देगी, तो धारा के समान दिशा में ही तो खुद को फ्लो करवाएगी। यस, कांच से बने किसी लेंस को जल में डुबोने पर इसकी फोकस दूरी क्या हो जाती है? देखो भैया, कांच से बने किसी लेंस को जल में डुबोने पर इसकी फोकस दूरी क्या हो जाएगी? तो इसमें कौन सा फॉर्मूला देखा, देखिए one upon F equal to mu minus one, okay. अगर आप जल में डुबोते हो, अगर आप में इसको जो है जल में आप डुबोते हो तो इसकी फोकस दूरी में क्या परिवर्तन हो जाएगा ये आपको बताना है। ओके, तो ये क्वेश्चन जो है इतना आसान नहीं है, इसको समझने के लिए आपको एक पूरा कंसेप्ट समझना पड़ेगा। देखिए क्या होता है फॉर्मूला, जो लेंस मेकर का फॉर्मूला होता है one upon F equal to one upon F equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two. चलिए मैं उस कंसेप्ट की आपको लेके चलता हूँ तो शायद आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर पाऊंगा। तो उस कंसेप्ट की ओर मैं ले करके आपको चलूँगा। यस, थोड़ा सा मैं इधर पे क्रॉप कर लेता हूँ, इतना वाइट सा पार्ट तो आपको समझ में आ जाएगा। यस, देखिए तो शुरुआत में क्या था आपके पास में, जो कांच था वो हवा में था। ओके, तो जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बन रहा था वो क्या बन रहा था, ए म्यू जी। तो फॉर्मूला क्या था, हवा में one upon F A equal to A mu G minus one, okay, one upon R one minus one upon R two. दूसरा देखिए, जब आपने इसको यदि पानी में पानी में डुबा दिया तो क्या बन गया, वन अपॉन एफ लिक्विड पानी के अंदर equal to W mu G minus one और one upon R one minus one upon R two. अब आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है। देखो भाई साहब, ए म्यू जी क्या होता है, ज़्यादा, ए म्यू जी क्या होता है, ज़्यादा, ओके, और ए म्यू जी ज़्यादा हुआ करता है और डब्ल्यू म्यू जी क्या हो जाएगा, मतलब पानी के रिस्पेक्ट में ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये क्या चीज़ होती है, ये कम होती है। अब कम क्यों होती है देख लो भाई, ए म्यू जी का मतलब कितना होता है, mu G upon mu A, और डब्ल्यू म्यू जी का मतलब क्या होता है, mu G upon mu W, मतलब कि ग्लास कांच के रिस्पेक्ट, सॉरी पानी के सापेक्ष में कांच का और हवा के सापेक्ष में कांच का। तो भाई हवा तो विरल है, तो विरल के सापेक्ष ये चीज़ ज़्यादा होगी, मतलब ये चीज़ ज़्यादा है और ये चीज़ कम है। तो जब ये चीज़ कम होगी तो ऑल टोटल ये पूरा का पूरा क्या आएगा, कम आ जाएगा। और अगर कम आ जाएगा, ऊपर की चीज़ अगर कम हो रही तो नीचे की चीज़ को क्या होना पड़ेगा, बढ़ना पड़ेगा। मतलब फोकस दूरी जो हो जाती है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ओके, फोकस दूरी जो हो जाएगी बढ़ जाएगी। किसी प्रकार का किसी तीक्ष्ण अवरोध के द्वारा द्वारकों पर मुड़ना क्या कहलाता है भैया, इसको बोलते हैं डिफ्रैक्शन, हिंदी में बोलते हैं विवर्तन बोलते हैं इसको, विवर्तन कहलाता है। प्रकाश विद्युत धारा आपतित प्रकाश के अनुक्रमानुपाती, देखो विद्युत धारा आपतित प्रकाश की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होगी, क्योंकि तीव्रता जितनी ज्यादा होगी प्रकाश उतने, विद्युत धारा उतनी ज्यादा बनेगी, है ना, उतने फोटॉन्स निकलेंगे और उतनी ज्यादा करंट निकलेगी। नाभिक के अंदर न्यूट्रॉन एवं न्यूट्रॉन एवं प्रोटॉन किस बल से बंधे रहते हैं? बहुत ही सिंपल सवाल है ये, नाभिकीय बल। कौन सा बल? नाभिकीय बल, यानी कि न्यूक्लियर फोर्स से बंधे होते हैं। थोड़ा सा मैं डार्क कम कर लूं, यस।
चलिए अगला, जब पीएन संधि पर पश्च दिशिक यानी कि रिवर्स बाइस अनुप्रयुक्त किया जाता है तो अवक्षय परत की मोटाई क्या हो जाती है भाई साहब? जब आप जब आप पीएन संधि पर रिवर्स बाइस लगाते हैं तो अवक्षय परत की मोटाई क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। यस, चलिए अगले क्वेश्चन देखते हैं। एक वाक्य में उत्तर दीजिए। चलिए, यदि दो प्रेरक कुंडलियों के सप्रेरकत्व L1 और L2 इन्हें श्रेणी क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रेरकत्व कितना होता है? तो अगर L1 और L2 को आप तुल्य प्रेरक जोड़ेंगे तो इतना हो जाएगा L1 plus L2, तो इसका आंसर है L1 plus L2। किस प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में विद्युत धारा वाटहीन धारा हो सकती है भाई साहब? ओके, देखिए कह रहा है कि किस प्रत्यावर्ती परिपथ में विद्युत धारा वाटहीन धारा हो सकती है। देखो, एक तो आपके पास में L होता है, L परिपथ में जो विद्युत धारा होती है वो वाटहीन धारा हो सकती है, और एक C परिपथ में जो विद्युत धारा हो सकती है वो वाटहीन धारा हो सकती है, ठीक है ना। और साथ ही साथ LC परिपथ में भी जो विद्युत धारा है वो वाटहीन धारा हो सकती है, क्योंकि देखिए इसका कारण ये है कि वाटहीन धारा होने के लिए जो फाई है, एंगल ऑफ फेज, उसका मान कालांतर कितना होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। और ये आपके पास तीन ही परिपथ में संभव है, शुद्ध एल में, शुद्ध सी में और एल सी परिपथ में ये आपके पास में संभव है। ओके, तो यहाँ पर तीनों आपको लिख देना चाहिए मेरे हिसाब से। चलिए अगला क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का कौन सा भाग ओजोन परत? बहुत ही सिंपल है, पराबैंगनी जो भाग होता है वो ओजोन परत के द्वारा अवशोषित हो जाता है। 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस से बने सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कितनी होगी जबकि प्रतिबिंब अनंत पर बने? ओके, तो आपको पता होता है अनंत के लिए m इक्वल टू कितना होता है, d बाई एफ, है ना। तो d कितना है 25 सेंटीमीटर, f कितना है 10, तो आंसर कितना आएगा 2.5 होगी इसकी आवर्धन क्षमता। बहुत बढ़िया क्वेश्चन। आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण निकला है, लगभग सबको पता होगा आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण क्या होता है, half M V square equal to H nu minus H nu naught. Okay, कैसे आता है देखिए, कुल दी गई ऊर्जा बराबर दो पार्ट में जाती है, एक कार्यफलन H nu naught plus half M V max का स्क्वायर, अधिकतम गतिज ऊर्जा का स्क्वायर। तो इसको इधर कर लीजिए, बाकी को इधर ले आइए, बन जाएगा समीकरण, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Lithium three L I seven, okay देखो भाई सब थ्री एल आई सेवन, इसको सही कर लो, ये है थ्री, यहाँ है एल आई और ऊपर है सेवन। कह रहा नाभिक में कितने न्यूट्रॉन है, तो सात में से तीन माइनस कर दो, चार न्यूट्रॉन आ जाएंगे। नैंड गेट के लिए बूलियन व्यंजक बताना, तो क्या होता है नैंड गेट मतलब एंड का नॉट, यानी ए इंटू बी के ऊपर बार लगा दीजिए और वाई लगा दीजिए, ये बन गया नैंड गेट का बूलियन व्यंजक, ए इंटू बी का बार। चलिए सही जोड़ी मिला करके लिखना है अगले क्वेश्चन में, सही जोड़ी मिला करके लिखना है। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व क्या होता है? चुंबकीय फ्लक्स घनत्व की इकाई होती है भाई साहब आपकी टेस्ला। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व यानी B equal to phi upon A, ये कहलाता है चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। इसी को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, इसी को चुंबकीय प्रेरण बोलते हैं। चलिए अगला, ध्रुव प्राबल्य क्या होता है? इकाई इसकी होती है एम्पियर मीटर, ध्रुव प्राबल्य होता है एम्पियर मीटर। चुंबकीय प्रवृत्ति, चुंबकीय प्रवृत्ति एक विमाहीन राशि है, इसको काई से डिनोट करते हैं, ये विमाहीन राशि है।
ओके, चुंबकनशीलता की तीव्रता, तो ये कितना होता है? ये म्यू होता है। ओके, चुंबकनशीलता भी बोलते हैं इसको। एक मिनट, चुंबकनशीलता की तीव्रता, चुंबकनशीलता की तीव्रता है, तीव्रता बोली जा रही है तो म्यू तो भाई साहब तीव्रता नहीं बनेगा, म्यू तो कहलाता है आ, क्या बोलते हैं इसको, परमिबिलिटी, हिंदी में क्या बोलते हैं, सापेक्षिक चुंबकशीलता। तो म्यू तो नहीं है, है ना। तो चुंबकनशीलता की तीव्रता क्या बनेगा, चुंबकन तीव्रता की तीव्रता बन जाएगा ampere metre inverse, ampere metre inverse, ठीक है ना, ये बन जाएगा चुंबकशीलता की तीव्रता। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। खंड टू आ चुका है, तो फर्स्ट अवरक्त किरणें, किसका उपयोग होता है अवरक्त किरणों का? अवरक्त किरणें, परावैगनी किरणें, गामा किरणें। तो भाई साहब यहाँ पे गामा किरणें तो समझ में आ रहा है सर्वाधिक आवृत्ति होती हैं। अवरक्त किरणों का उपयोग अंधेरे में फोटोग्राफी, क्योंकि नाइट विजन कैमरा अवरक्त किरणों पर ही चलता है, अंधेरे में फोटोग्राफी वाला। और परावैगनी किरणों का उपयोग किसमें होता है भाई साहब? परावैगनी किरणों का उपयोग जो होता है कीटाणुनाशक में होता है। आपके घर में जो एक्वागार्ड वगैरह लगा होता है उसमें परावैगनी के किरणों के लेज़र लगाए जाते हैं जिससे कि कीटाणुओं को मारा जा सके। ओके, तो ये हमारा जो पार्ट था सेकंड क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव पार्ट, मतलब कि जो सॉरी सेकंड नहीं है ये फर्स्ट पेपर है जो, इसका ऑब्जेक्टिव पार्ट कह लीजिए या पहला पार्ट कह लीजिए, यहाँ पर ये कंप्लीट हो जाता है। ओके, अब इसके बाद दूसरा पार्ट करते हैं। देखिए दूसरा पार्ट ये उनके लिए कॉन्फिडेंट है, आपको तब मजा आएगा जब आपसे सारा का सारा क्वेश्चन बन रहा है, तब आपको बेहतरीन लगेगा, ठीक है ना, तब आपको सुनने में बेहतरीन लगेगा। अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं है तो आपको ये चीज़ जो है सुनने में उतना अच्छा बेहतर नहीं लगेगा। तो तैयारी अच्छी कर लीजिए, अभी समय जितना है उसका उपयोग कर लीजिए। विद्युत क्षेत्र की परिभाषा, मात्रक और विमीय सूत्र तो बता रखा हूं मैं। एकांक एकांक आवेश किसी बिंदु पर जिस बल को फील करता है उसको बोलते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। समविभव पृष्ठ क्या है? अनंत रेखीय आवेश के कारण समविभव पृष्ठ क्या होगा? ओहो भाई साहब लो, रेखीय आवेश के कारण समविभव पृष्ठ अनंत रेखीय आवेश के कारण, तो ये आपको डेरिवेशन करना होगा। ओके, ये नए टाइप का सवाल है। समविभव पृष्ठ तो आप जानते हैं कि जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव समान होता है उसको समविभव पृष्ठ कहते हैं। अनंत रेखीय आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तो मैंने निकलवा रखी है, और फिर इसके बाद आपको ई डॉट डी एल करके आपको समविभव पृष्ठ निकालना पड़ेगा कि इसका विभव पृष्ठ कैसा होता है। ओके, तो अनंत रेखीय आवेश के कारण समविभव पृष्ठ कैसा, किस प्रकार का होगा, तो मुझे, मैं I guess, मैं केवल गेस कर रहा हूं, इसका जो समविभव पृष्ठ होगा वो बेलनाकार होगा। कैसा होगा? बेलनाकार शेप का। चलिए, किसी कार की संचायक बैटरी का विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट है, आंतरिक प्रतिरोध इतना है, अधिकतम धारा का मान निकालना है, तो कैसे निकालोगे? I is equal to E upon R plus small R, ये अधिकतम धारा रहेगी, और अधिकतम धारा के लिए स्मॉल are का मान क्या कर दोगे? जीरो कर दोगे, तो अधिकतम धारा आ जाएगी। चलो, अगला क्वेश्चन, पाँच सेल जिनके तुल्य प्रतिरोध दो, आंतरिक प्रतिरोध जीरो ओम है, समांतर क्रम में जोड़ा गया है, तुल्य ईएमएफ और आंतरिक प्रतिरोध, तो तुल्य ईएमएफ तो दो ही रहेगा। ओके, आंतरिक प्रतिरोध आप निकाल लीजिए, आंतरिक प्रतिरोध आप निकाल लीजिए, पैरेलल का फॉर्मूला है Biot Savart law, very important question, कल पक्का से एग्जाम में आएगा। आवेशित कण पर लगने वाले विद्युत बल और चुंबकीय बल में दो अंतर बता दीजिए, एक तरफ विद्युत बल, एक तरफ चुंबकीय बल। विद्युत बल जो होता है वो स्थिर आवेश पे लगता है और गतिमान पे भी लगता है, चुंबकीय बल केवल गतिमान पे लगता है। यह क्षेत्र की दिशा में गतिमान करने पर बल F equal to Q E होता है, ये क्षेत्र की दिशा में गति करने पर बल कितना होता है, जीरो होता है, उसका परिमाण होता है F equal to Q V B sine theta, इसको लॉरेंज बल कहते हैं। चलिए, नागरिक विद्युत वितरण में दिष्ट धारा के स्थान पर प्रत्यावर्ती धारा का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि भैया प्रत्यावर्ती धारा को ट्रांसफार्मर का उपयोग करके आप बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो, मगर दिष्ट धारा कोई ऐसी कोई चीज नहीं है जो बढ़ा दे या घटा दे। हाँ, विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी लेंज का नियम किस प्रकार से ऊर्जा संरक्षण के नियम के अनुरूप है? तो ये मैंने एक एक्सपेरिमेंट करके बताया था कि जब आप कुंडली के पास में लाते हैं तो नॉर्थ नॉर्थ बन जाता है, आपकी मैकेनिकल एनर्जी कन्वर्ट हो जाती है किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है ना। अगला देखिए, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सरल सूक्ष्मदर्शी द्वारा प्रतिबिंब का निर्माण आरेख, निर्माण का आरेख बनाकर इसकी एक सीमा लिखिए। तो सरल सूक्ष्मदर्शी का आप निर्माण कर दीजिए, बना दीजिए इसका आरेख, और इसकी सीमा क्या है, ये इसकी फोकस दूरी बहुत कम हुआ करती है, ठीक है ना। चलिए, और इसमें एक लिमिट से ज़्यादा आपको आवर्धन नहीं मिलता। प्रिज्म से अपवर्तन का सचित्र समझाइए, तो वही अपवर्तन बनाना है प्रिज्म से, और यहाँ पर विचलन की स्थिति भी दिखानी पड़ेगी। तापानिक उत्सर्जन से आप क्या समझते हैं? जब तापमान किसी सतह का बहुत अधिक कर दिया जाए, धात्विक सतह का, तो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर के बाहर निकल जाते हैं, इसको तापानिक उत्सर्जन कहते हैं। इसमें धातु के गुण कौन-कौन से होने चाहिए, ये प्लीज़ आप लोग पढ़ लीजिए बुक से कि कौन-कौन से गुण होने चाहिए। डी ब्रॉगली का तरंग सिद्धांत दैनिक जीवन में दृष्टिगोचर क्यों नहीं होता है? क्योंकि द्रव्यमान बहुत ज़्यादा होता है, जिससे lambda equal to H upon M V, okay, जिससे कि तरंग दैर्ध्य का मान क्या हो जाता है, द्रव्यमान ज़्यादा होने से छोटा हो जाता है, इसलिए ये दृष्टिगोचर नहीं होता है। अल्फा कण के प्रकीर्णन प्रयोग के दो महत्वपूर्ण निष्कर्ष बताए थे रदरफोर्ड साहब के, कि बीच में नाभिक होता है, संपूर्ण मास वहीं पर पूरा निर्भर करता है, ओके, और नाभिक का जो परमाणु का जो ज़्यादातर एरिया होता है वो खाली होता है। नाभिक की बंधन ऊर्जा किसे कहते हैं, नाभिक के स्थायित्व में इसकी भूमिका क्या होगी, ओके। किसी नाभिक को जो बंधन ऊर्जा मैंने बताया था कि नाभिक की कुल न्यूक्लियॉन की ऊर्जा, ओके, किस तरीके से मैंने बताया था, देखिए इसको मैंने total energy minus total nucleons की एनर्जी के डिफरेंस को नाभिक की बंधन ऊर्जा कहते हैं। जितनी ज़्यादा बंधन ऊर्जा होगी मतलब नाभिक उतने जोर से बंधे हुए हैं, ओके, और तो इससे बंधन ऊर्जा से नाभिक के स्थायित्व का पता चलता है। एन प्रकार के और पी प्रकार के अर्धचालक में अंतर, एक तरफ एन तरफ एन, एक तरफ पी, ओके, इसमें पंच संयोजी, इसमें त्रिसंयोजी, इसमें बहुसंख्यक आवेश इलेक्ट्रॉन, इसमें होल। पीएन संधि डायोड में निरोधी विभव किसको कहते हैं? ओके, बैरियर पोटेंशियल आपको बताना है कि बैरियर पोटेंशियल क्या हुआ करता है। तो पीएन जंक्शन डायोड में बैरियर पोटेंशियल आपको क्या बताना है, देखिए कि एक पोटेंशियल होता है, उसके बाद एक पोटेंशियल होता है बैरियर पोटेंशियल, तो देखिए यहाँ पर जो आपके पास में जो पोटेंशियल जनरेट होता है, जिसको करने के बाद फॉरवर्ड बाइस में करंट यानी अग्रअभिनति में करंट बहुत तेज़ी से फ्लो होने लगती है, इस विभव को बैरियर विभव कहते हैं। ये डोपिंग पर निर्भर करता है, ओके। और ये पी और एन जंक्शन के बीच में यहाँ पर डोप इसमें यहाँ पर क्रिएट हुआ करता है। और ये किसकी वजह से होता है? ये इमूवेबल आयन, मतलब जो अचलित आयन है उनकी वजह से ये क्रिएट हुआ करता है। चलिए अगला क्वेश्चन, आकर्षण बल की गणना करना बहुत ही सरल सवाल है। इसमें आगे और अंदर और बाहर विद्युत क्षेत्र तो विद्युत विभव, तो ये बता रही क्या है मैंने कि अंदर और बाहर समान विद्युत विभव होगा, फॉर्मूला लगा के फाइंड कर लीजिए। सेल के आंतरिक और प्रतिरोध टर्मिनल में विद्युत धारा में संबंध तो मैंने बता रखा था, V equal to कितना होता है, E minus I into small R, ये होता है प्रतिरोध विद्युत धारा में संबंध। एन सेलों के समांतर क्रम संयोजन का संयोजन आप कर सकते हैं, ई अपॉन कितना होता है, capital R plus small R by N, yes ये होता है इसका धारा का मान, कर लीजिएगा। इसके बाद इसमें आठ विद्युत वाहक बल की बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध इतना, श्रेणी में इतना जोड़ा जाता है और 120 के द्वारा रिचार्ज किया जाता है। चार्ज होते समय सेल की टर्मिनल वोल्टता ज्ञात कर लीजिए, V equal to E plus I R के फॉर्मूले से इसका यूज़ कर लीजिए क्योंकि चार्ज किया जा रहा है। ओके, 10 वोल्ट की बैटरी है, आंतरिक प्रतिरोध इतना है, प्रतिरोध से संयोजित है, यदि धारा का मान इतना है तो प्रतिरोधक का प्रतिरोध क्या, मतलब आपको कैपिटल आर फाइंड करना है। ओके, तो पहले वोल्टेज निकाल लीजिए और फिर वोल्टेज निकालने के बाद जो वोल्टेज आएगा उसमें आप करंट का भाग दे देंगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा, टोटल रेजिस्टेंस आ जाएगा। तीन सेंटीमीटर ऊंची कोई बिंब इतने फोकस दूरी के सामने इतने पर रखी हुई है लेंस द्वारा उच्च, भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है यार, सिंपल आपको लगाना है, one upon F equal to one upon V minus one upon U. अगला क्वेश्चन मैं दोबारा करवा चुका हूं एक बार, अपने पास क्या है, beta equal to lambda, okay capital D upon small D, ये फॉर्मूला हुआ करता है तो इसका इस्तेमाल कर लीजिए और ये आपके पास आ जाएगा। पूर्ण तरंग दिष्टकारी, पिछले बार अर्धतरंग आया, इस बार पूर्ण तरंग दिष्टकारी आ चुका है। देखिए कह रहा है कि पूर्ण तरंग दिष्टकारी में पीएन जंक्शन डायोड का क्रियाविधि, डायोड का वर्णन निम्नलिखित शीर्षकों के आधार पर कीजिए, परपथ का नामांकित चित्र तो बना दीजिएगा। पूर्ण तरंग में देखिए दो डायोड लगते हैं, एक ऊपर और एक नीचे। इस तरफ क्या रहता है, एक ट्रांसफार्मर लगा करता है। ओके, यहाँ पे सेंट्रल टैप करते हुए एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं। ओके, और यहाँ पर एक प्राइमरी वाइंडिंग यानी कि प्राथमिक कुंडली हुआ करती, बीच में ट्रांसफार्मर लगा देते हैं। ये देखिए प्राथमिक कुंडली, द्वितीय कुंडली। चलिए अगला, नॉट और नैंड नॉर नैंड गेट के प्रतीक और सत्य मान सारणी लिखना है। बहुत ही सरल सवाल, मतलब ऊपर वाला सवाल कोई क्यों करेगा जब नीचे वाला सवाल बढ़िया है। ओके, चलिए अगला, गतिक विद्युत वाहक बल। देखिए मैंने आपको बताया था E equal to B L V. Okay, इसके लिए व्यंजक स्थापित करना यही है, E equal to B L V, इसका व्यंजक स्थापित कर लीजिए। एसी परिपथ के लिए जिसमें प्रेरक और धारता दोनों है, प्रेरक और धारता मतलब एल सी सर्किट आपको सॉल्व करना है, तो बहुत ही सरल सर्किट है। एल सी सर्किट तो बना लीजिए, इसके ऊपर वी एल गिरेगा, इसके ऊपर वी सी गिरेगा, और वी एल और वी सी एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, तो या तो वोल्टेज आपको V L minus V C मिलेगा या V C minus V L मिलेगा। ओके, हाँ जत्ता तब प्रत्येक देखिए इसमें क्या लिखा है, प्रत्यावर्ती विद्युत वाहक बल और धारा के प्रत्येक स्थिति के लिए संबंध स्थापित कीजिए। तो यहाँ पे देखिए दो स्थितियां बनेगी कि वी एल ज़्यादा है वी सी से या वी सी ज़्यादा है वी एल से, ओके। और जो दोनों में जो एंगल आएगा वो कितना आएगा, 90 डिग्री ही आएगा। अगर वी एल बड़ा होगा तो सर्किट लीड करेगा यानी अग्रगामी होगा, और अगर वी सी बड़ा होगा तो पश्चगामी होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता के लिए निम्न व्यंजक ज्ञात कीजिए जबकि अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बने। चलिए तो ये कर लीजिएगा आप आराम से। अब कह रहा दो कला संबद्ध स्रोत से चलने वाली तरंगें अध्यारोपित होती हैं, यदि किसी बिंदु पर इनके मध्य कालांतर फाई हो तो परिणामी विस्थापन की तीव्रता और के लिए सूत्र ज्ञात कीजिए। तो आपको फॉर्मूला पता है कि I is equal to होता है I one plus I two plus two under root I one under root I two cos of phi. तो ये डेरिवेशन मैंने क्लास में आप लोग को करा रखा है, इसको देखिए उस चैप्टर से और कंप्लीट करिए। तो चलिए ये भी बेहतरीन तरीके से हम लोगों ने ये चैप्टर कर लिया है। चैप्टर नहीं है ये तो पेपर नंबर वन है, ओके। और I hope बड़े अच्छे से समझ में आया होगा आपको। यदि नहीं आया है, कह रहे हैं आपकी सर बहुत सारा मैटर है, इतना इतने जल्दी में कैसे कंप्लीट करें, तो देखिए physics जो होता है वो कोई एक दिन का सब्जेक्ट नहीं होता है, साल भर की मेहनत आपको एक दिन में जा कर के वहाँ पर शो करनी पड़ती है। physics अपने आप में बहुत ही लेंदी सब्जेक्ट है और ताकतवर सब्जेक्ट है। तो दोस्तों ये इस पेपर की तैयारी कीजिए और जो इसमें से आपको नहीं बन रहा है आप मेरे पूरे पुराने लेक्चर्स में जाइए, उनको देखिए और उन टॉपिक्स को सही कीजिए। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. जय हिंद, जय भारत।